Hello friend, welcome to study ADDA. STUDY ADDA में आपका स्वागत है। मैं अतुल सिंह। आइए दोस्तों बात करते हैं आज के Video के बारे में। दोस्तों इससे पहले मैंने आपको सारे सब्जेक्ट के लगभग सारे क्वेश्चन जो आपके EXAM में बार बार रिपीट करते हैं, बार बार पूछे जाते हैं, ऐसे क्वेश्चन को हम डिस्कस कर चुके हैं। चाहे वो पॉलिटी का क्वेश्चन हो, हिस्ट्री क्वेश्चन हो, जियोग्राफी या फिर फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो या फिर इकोनॉमिक्स का क्वेश्चन, मैंने सारा सेक्शन आपको कंप्लीट करा दिया है। दोस्तों इसके बाद आज से हम ऐसे सीरीज को लेकर के चलेंगे। सीरीज क्या, डायरेक्टली अगर मैं बोलूँ तो पिछले 2016 का जो पेपर हुआ था रेलवे का, इसके जितने भी पेपर हुए थे सारे सेट को हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। यानी कि सारे सेट के जो GS के क्वेश्चन थे हम इसको डिस्कस करेंगे paper wise, paper one, paper two करके ऐसे, और पूरे जितने भी क्वेश्चन पेपर हुए थे सारे क्वेश्चन को हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। तो पेपर वन से आज हम शुरू करते हैं। ऑथेंटिक बुक से मैंने इसे उठाया है। तो आइए देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन। मैं आपको एक बार फिर रिपीट कर देता हूं कि ये वो क्वेश्चन है जो पिछले साल यानी कि 2016 में NTPC रेलवे में पूछे गए थे। यानी मैं पेपर से क्वेश्चन उठा रहा हूं। तो आइए डिस्कस करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। भारत में कार्यकारी प्रमुख किसे माना जाता है? दोस्तों भारत में कार्यकारी जो प्रमुख है वो माना जाता है प्रधानमंत्री को, और अगर जो है कि संवैधानिक प्रमुख माने तो वो हमारे यहाँ राष्ट्रपति को माना जाता है। ठीक है दोस्तों, हम केवल क्वेश्चन क्वेश्चन करेंगे क्योंकि मैंने पूरा डिटेल आपको पहले Video में बता दिया है। जैसे कि पॉलिटी के क्वेश्चन में मैंने इस चीज़ को पूरे डिटेल में बताया, तो यहाँ पे एक तरीके से हमको केवल क्विक रिवीजन करना है या फिर पेपर Solve करना है, तो हम क्वेश्चन टू क्वेश्चन करेंगे। ठीक है, जहाँ जरूरी होगा कि हमें लगेगा कि कुछ इसके बारे में बताना चाहिए तो मैं वहाँ जरूर बताऊँगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि एक तरंग यानी कि वेव की आवृत्ति बढ़ती है, यदि एक वेव की फ्रिक्वेंसी को बढ़ाई जाती है तो इसकी तरंग दैर्ध्य यानी कि वेवलेंथ पर क्या असर होता है? दोस्तों अगर एक तरंग की आवृत्ति को बढ़ती है तो इसकी जो तरंग दैर्ध्य है ये क्या होगी, घट जाएगी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, कोणार्क मंदिर का निर्माण किसने कराया था? दोस्तों जो कोणार्क मंदिर का निर्माण था वो कराया गया था नरसिंह देव प्रथम के द्वारा। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा एक किसी मृत व्यक्ति का स्मारक नहीं है? दोस्तों बीबी का मकबरा मृत व्यक्ति का स्मारक है, ताजमहल और इतमादुद्दौला भी, लेकिन चार मीनार जो है किसी मृत व्यक्ति का स्मारक नहीं है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा, ऑप्शन सी यानी कि चार मीनार। नेक्स्ट, सम्राट अशोक किसके उत्तराधिकारी थे? दोस्तों मौर्य वंश के काफ़ी महान शासक थे सम्राट अशोक और ये उत्तराधिकारी थे बिंदुसार के। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? बिंदुसार। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सा एक कोशिकीय जीव का उदाहरण है? दोस्तों इसमें एक कोशिकीय जीव का उदाहरण है प्रोटोजोआ। तो राइट आंसर हो जाएगा प्रोटोजोआ। नेक्स्ट, पेनिसिलिन का आविष्कार किसने किया था? दोस्तों पेनिसिलिन का जो आविष्कार था वो किया गया था अलेक्जेंडर फ्लेमिंग के द्वारा। अलेक्जेंडर फ्लेमिंग के द्वारा आविष्कार किया गया था पेनिसिलिन का। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट, भारतीय संविधान में पहली बार संशोधन कब किया गया था? दोस्तों भारतीय संविधान में सबसे पहले जो संशोधन हुआ था वो हुआ था 1951 में। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट, कुचिपुड़ी नृत्य शैली का प्रारंभ भारत के किस भाग से हुआ है? दोस्तों जो कुचिपुड़ी नृत्य शैली है वो शुरू हुआ है आंध्र प्रदेश से। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस नदी को बंगाल का शोक कहा जाता है? दोस्तों बंगाल के शोक के नाम से जानी जाती है दामोदर नदी, यानी दामोदर नदी को ही हम बंगाल की शोक कहते हैं। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट, थर्मोस्कोप का आविष्कार किसने किया था या फिर थर्मोस्कोप का जो आविष्कारक है वो किसे माना जाता है? तो दोस्तों जो थर्मोस्कोप के आविष्कारक हैं वो हैं गैलीलियो गैलीली, यानी कि ऑप्शन है, तो राइट आंसर हो जाएगा option A Galileo Galilei. Next question, Karnam Malleswari किस खेल से संबंधित हैं? दोस्तों जो कर्णम मल्लेश्वरी हैं इनका संबंध है वेट लिफ्टिंग से, यानी भार उठाने से। तो राइट आंसर हो जाएगा option D. Next question, Rowlatt Act को किस वर्ष पारित किया गया था? दोस्तों जो रोलेट एक्ट था वो पारित किया गया था 1919 में। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा? Option A. Next question, हमारे चंद्रमा का चक्कर लगाने वाला पहला उपग्रह कौन था? दोस्तों हमारे चंद्रमा का चक्कर लगाने वाला जो पहला उपग्रह था वो था लूना टेन, यानी लूना टेन के द्वारा जो है कि चक्कर लगाया गया था हमारे चंद्रमा का। दोस्तों ये जो सारे क्वेश्चन हैं ये 28 मार्च 2016 को NTPC के सीबीटी वन में पूछे गए हैं। तो आइए डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, पाकिस्तान में थार रेगिस्तान से जुड़े रेगिस्तान को क्या कहा जाता है? दोस्तों पाकिस्तान में जो थार रेगिस्तान से जुड़ा हुआ रेगिस्तान है वो कहलाता है चोलिस्तान। जी हाँ दोस्तों, चोलिस्तान के नाम से जानते हैं उसे। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्राचीन काल के जानवरों, पौधों और अन्य जीवों को संरक्षित अवशेषों या चिन्हों के अध्ययन का विज्ञान क्या कहलाता है? दोस्तों प्राचीन काल के जानवर, पौधे और अन्य जीवों के जो संरक्षित अवशेष हैं और इनके चिन्ह के अध्ययन को हम जीवाश्म विज्ञान कहते हैं। तो ये क्या कहलाएगा? जीवाश्म विज्ञान या फिर पैलिटोलॉजी, पैलेंटोलॉजी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसे मार्स गैस भी कहा जाता है? दोस्तों मार्स गैस हम कहते हैं मीथेन को। आपको याद होगा मैंने आपको केमिस्ट्री के क्वेश्चन में ये सारा पूरा डिटेल में बता रखा है। तो मार्स गैस कहते हैं हम मीथेन गैस को। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट, साइप्रस की राजधानी कौन सी है? दोस्तों साइप्रस की राजधानी है निकोसिया। राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option A Nicosia. Next, धमनियां यानी कि आर्टरीज रक्त का वहन करती हैं जो कि भरी होती हैं किससे? दोस्तों जो धमनियां होती हैं यानी आर्टरीज होती हैं वो ऑक्सीजनेटेड ब्लड का जो है कि वहन करती हैं या फिर उसमें क्या भरी होती हैं, तो हो जाएगा हमारा ऑक्सीजन। यानी धमनियां आर्टरीज ऑक्सीजनेटेड ब्लड को लेकर जाती है, तो राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑक्सीजन। नेक्स्ट, पृथ्वी का आकार कैसा होता है? दोस्तों जो पृथ्वी का आकार है ये हमारा चपटा गोल। नेक्स्ट क्वेश्चन, मृणालिनी मृणालिनी साराभाई का हाल ही में निधन हो गया, ये कौन थी? दोस्तों मृणालिनी साराभाई एक शास्त्रीय नृत्यांगना थी, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option C. नेक्स्ट, मंगल ग्रह के कितने चंद्रमा हैं? यानी मंगल ग्रह के कितने चंद्रमा हैं? दोस्तों चंद्रमा पृथ्वी के उपग्रह है, तो उसी तरह मंगल ग्रह के कितने उपग्रह हैं? चंद्रमा मतलब कितने उपग्रह हैं, तो वो हो जाएगा हमारा दो, यानी मंगल ग्रह के दो उपग्रह। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2014 में जो लोकसभा का चुनाव हुआ था ये कितने नंबर का चुनाव था या कौन सा चुनाव था? तो दोस्तों जो 2014 का चुनाव था लोकसभा का वो सोलहवां लोकसभा का चुनाव था, यानी अभी रिसेंटली जो 2019 का चुनाव हुआ ये सत्रहवीं लोकसभा थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, बौद्ध गुफाओं के लिए प्रसिद्ध कार्ले किस राज्य में स्थित है? दोस्तों बौद्ध गुफाओं के लिए जो प्रसिद्ध है कार्ले वह महाराष्ट्र राज्य में स्थित है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? महाराष्ट्र। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की आज़ादी की लड़ाई के दौरान करो या मरो, डू और डाई का नारा किसने दिया था? दोस्तों करो या मरो का नारा दिया गया था महात्मा गांधी के द्वारा 1942 में। भारत की आज़ादी के दौरान यह नारा दिया गया था, काफ़ी प्रसिद्ध नारा हुआ करो या मरो। नेक्स्ट, हमारी आंखों में लेंस का काम क्या है? दोस्तों लेंस का जो काम होता है वो आँख की फोकस दूरी को बदलना, यानी आँख की फोकस दूरी को बदलने का जो काम है वो लेंस के द्वारा किया जाता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा हमारा? Option C. Next question, सबसे छोटा महाद्वीप कौन सा है? दोस्तों टोटल सात महाद्वीप होते हैं, अगर सबसे छोटे महाद्वीप की बात करें तो वो होगा हमारा ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व क्षय रोग यानी कि टीबी, जिसको हम टीबी के नाम से जानते हैं, ट्यूबरकुलोसिस टीबी, यानी विश्व क्षय रोग दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों जो विश्व क्षय रोग दिवस है वो हम मनाते हैं 24 मार्च को, 24 मार्च। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन, किसी तत्व का परमाणु भार यानी एटॉमिक वेट ज्ञात करने के लिए निम्नलिखित में से किसके साथ उस तत्व के परमाणु भार की तुलना की जाती है? दोस्तों किसी तत्व का परमाणु भार यानी एटॉमिक वेट ज्ञात करने के लिए उस तत्व के एटॉमिक वेट की जो तुलना होती है वो हाइड्रोजन के साथ की जाती है। जी हाँ दोस्तों, हाइड्रोजन के साथ उसकी तुलना करते हैं तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? हाइड्रोजन। दोस्तों आज ये पेपर वन का यानी कि सेट वन का ये पूरा क्वेश्चन GS का कंप्लीट हो चुका है। दोस्तों उम्मीद है आपको ये हमारा सीरीज अच्छा लग रहा होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो उसे लाइक, कमेंट और शेयर जरूर करें। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है या फिर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आने वाले नए नए वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस आपको मिलते रहें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगले पेपर में यानी पेपर टू में। जय हिंद।